Hello student, welcome to India Shantikunj online class. आज हम पढ़ेंगे मॉरल वैल्यू चैप्टर सिक्स, सबसे बड़ा धन। एक समय की बात है, किसी गाँव में सेठ दीनदयाल नाम का एक व्यापारी रहता था। उसके दो पुत्र थे, अजय और विजय। जब अजय और विजय बड़े हुए, तब उन दोनों की सेठ जी से, सेठ जी ने शिक्षा प्राप्त करने के लिए एक नगर के एक बड़े विद्यालय में भेज दिया। विद्यालय जाकर अजय ने मन लगाकर पढ़ना शुरू किया, किंतु विजय की पढ़ने में कोई विशेष रुचि नहीं थी। अजय सदैव अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करता था। विजय बस किसी प्रकार गिरता पड़ता उत्तीर्ण हो जाता था। जो अजय था वो तो सब बहुत अच्छा पढ़ता था, हमेशा फर्स्ट आता था, लेकिन विजय जैसे तैसे ही पास हो पाता था। विजय कुछ वर्षों तक तो पढ़ता रहा, किंतु फिर एक दिन उसने अपने पिताजी से स्पष्ट रूप से कह दिया कि उसकी पढ़ाई में कोई रुचि नहीं है। सेठ जी ने उसका विद्यालय छुड़वा दिया और उसे व्यापार में अपने साथ लगा लिया। जब व्यापारी के दो दोनों पुत्रों दो अलग अलग दिशाओं में तरक्की कर रहे थे, अजय पढ़ाई कर रहा था और विजय व्यापार। धीरे धीरे विजय का व्यापार उन्नति करने लगा। वह दो कारखानों का मालिक हो गया और काफी धनवान हो गया। अजय उच्च शिक्षा प्राप्त कर एक बड़ा विद्वान बन गया। उसने धन कमाने में कोई रुचि नहीं थी, उसे धन कमाने में कोई रुचि नहीं थी। वह सादा जीवन उच्च विचार के सिद्धांत में विश्वास करता था। एक दिन जब दोनों भाई अजय और विजय भोजन कर रहे थे तो विजय ने अजय का उपहास करना प्रारंभ कर दिया। वह बोला, भाई अजय, तुम व्यर्थ ही अपने जीवन पुस्तकों के पीछे नष्ट कर नष्ट कर दिया। यह पुस्तकें तुम्हें क्या देंगी? इनका क्या मूल्य है? यदि तुम इनको बेचने भी चाहोगे तो हजार पाँच सौ रुपये से अधिक नहीं मिलेंगे। अब तुम मुझे देखो, मेरे पास सारी सुख सुविधाएँ हैं। मेरे पास कार है, रहने को शानदार घर है, मेरे पास करोड़ों करोड़ों रुपए हैं, लोग मेरा सम्मान करते हैं। तुम्हें कौन पूछता है? यदि तुम अलग रहने लगे तो साधारण जीवन ही बिता पाओगे। अजय चुपचाप विजय की बातें सुनना सुनता रहा। वह जब विजय अपनी बात समाप्त कर चु, चुका तो वह बोला, मेरे भाई, तुमने जो कुछ कहा है कहा है हो सकता है वह सत्य हो, किंतु मेरे विचार में धन का कोई विशेष महत्व नहीं है। विद्या धन सबसे बड़ा धन है। इस धन को चोर चुरा नहीं सकता, न अग्नि से जला सकती है, न ही अग्नि से जला सकती है, न वर्षा इसे बहा सकती है। धनवान व्यक्ति का सम्मान केवल अपने ही नगर में होता है। इसलिए इसके विपरीत विद्वान व्यक्ति का हर स्थान पर सम्मान बाद भूल जाते हैं। सम्मान होता है। राजा भी उनके सम्मान में सिंहासन छोड़कर खड़ा हो जाता है। धनवान व्यक्ति को लोग अपनी मृत्यु के बाद भूल जाते हैं। विद्वान व्यक्ति को लोग अपनी मृत्यु के बाद भी याद करते हैं। विद्वान व्यक्ति मरकर भी अमर हो जाता है। विजय अपने भाई की बातों पर कोई ध्यान न देकर उसकी हँसी ही उड़ाता रहा। कुछ वर्ष बाद विजय को व्यापार में हानि होने लगी। वह दिन प्रतिदिन गरीब होने लगा। कारखाना और मकान कर्जदारों का कर्जा चुकाने में बिक गए। निराश विजय ने अपने भाई अजय के पास जाने का निश्चय किया। अजय के घर जाते समय उसने जाते समय उसने देखा एक मैदान में बहुत लोग जमा हैं, जहाँ मंच बना हुआ था। उसने देखा मंच पर अजय बैठा हुआ था। उसके गले में मालाएँ पड़ी थी। लोग उसे सम्मान से गीत गा रहे थे। तभी मंत्री जी ने मंच पर अजय से हाथ मिलाया और गले लगाया और दस लाख रुपए का चेक भेंट किया। मैदान में बैठे लोग तालियाँ बजाकर उसका स्वागत कर रहे थे। यह दृश्य देखकर विजय का दिल खुशी से भर गया। उसने अपने भूल पर पश्चाताप होने लगा। उसे ज्ञान हो गया था कि वास्तव में विद्या धन ही सबसे बड़ा धन है, जीवन मूल। हमें विद्या और विद्वानों का सम्मान करना चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि पढ़ पढ़ मतलब पढ़ना, पढ़ने से कुछ नहीं होता है। पढ़ के देखो कितना हमें सम्मान मिलता है और सब हमारा कितना आदर करते हैं, है ना? तो पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है, ओके? तो बच्चों, होमवर्क में आपको ये चैप्टर रीड करना है फिर से और फिर से अच्छे से समझना है और इसके रिक्त स्थान भरो को कॉपी में करना है, ठीक है? Thank you, have a nice day.